Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं pratyavarti dhara लेक्चर का, pratyavarti dhara चैप्टर का लेक्चर नंबर टू। कल इसके पहले मैंने pratyavarti dhara का इंट्रोडक्शन बताया था और धारा के औसत मान के बारे में आपको जानकारी दी थी। और आज हमको पढ़ना है धारा का वर्ग माध्य मूल मान। क्या है टॉपिक आज का? धारा का वर्ग माध्य मूल मान, जिसे आई आर एम एस या वी आर एम एस भी कहते हैं। यस, तो आज का टॉपिक हमारा ये है जो आपके सामने दिखाई दे रहा है कि pratyavarti dhara का वर्ग माध्य मूल मान I R M S equal to I zero by root two that is equal to zero point seven zero seven I zero होता है, मतलब सत्तर दशमलव सात परसेंट शिखर मान का। कल हमने प-, प-, पढ़ा था क्या कि जो माध्य वैल्यू होती है, जो मीन वैल्यू होती है, वो होती है तिरसठ दशमलव सात percent, sixty three point seven percent of I zero. तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस कंसेप्ट को समझेंगे कि वर्ग माध्य मूल मान होता क्या है। चलिए, तो वर्ग माध्य मूल मान के कंसेप्ट को समझिए बच्चों। देखिए, आपके पास कोई एसी सर्किट लगा हुआ है, यहाँ पर कुछ भी लगा हुआ है, सर्किट के एलिमेंट, बल्ब इत्यादि, और यहाँ पर आपके पास कोई एसी सप्लाई लगी हुई है। ओके, एसी सप्लाई लगी हुई है। आप कुछ समय तक इस सर्किट को ऑन करते हो और धारा का ऊष्मीय प्रभाव की वजह से कुछ ऊष्मा निकलती है। ओके, धारा के ऊष्मीय प्रभाव की वजह से क्या निकलती है? कुछ हीट निकलती है। इस हीट का नाम एच है। ये कौन सा सर्किट है? यहाँ पे आपके पास एसी सर्किट है। ओके, और यहाँ पर जो करंट है वो कौन सी है? यहाँ पर करंट आपकी है आई ए सी। आपके पास करंट कौन सी है? एसी करंट यहाँ पे ट्रेवल हो रही है। तो कंसेप्ट ये कहता है वर्ग माध्य मूल मान का कि अगर आप टी टाइम तक के लिए, टी टाइम तक के लिए किसी सर्किट में से एसी फ्लो करते हैं और उस टाइम में उस दिए गए रेजिस्टेंस में हीट एच बनती है। हीट क्या बनती है? एच। अब उसी के इक्विवेलेंट, उसी के समतुल्य आप एक दूसरा सर्किट लीजिए जिसमें सेम रेजिस्टेंस काम कर रहा हो, मतलब जो बल्ब वहां पे लगाया वो बल्ब यहां पे लगाया, सेम टाइम के लिए ऑपरेट कर रहे हो, मतलब जितना टाइम यहां था उतना टाइम यहां था, और सेम अमाउंट की हीट निकालने के लिए डिस्त धारा का डीसी का मान जो कि उसी अमाउंट की हीट निकाले जो कि एसी निकाल रही थी, उस डीसी के वैल्यू को क्या बोलते हैं? I R M S. ठीक है ना, मतलब I R M S क्या है? I R M S वर्ग माध्य मूल मान धारा का किसी धारा का वर्ग माध्य मूल मान धारा की वह वैल्यू है, धारा का वह मान है जो कि समान समय के लिए समान प्रतिरोध में दिष्ट धारा प्रवाहित किए जाने पर उतनी ही ऊष्मा उत्पन्न करे जितनी कि pratyavarti dhara उत्पन्न कर रही थी। ठीक है ना? मतलब क्या कहा जा सकता है, दिए गए समय में, दिए गए प्रतिरोध में, दिए गए समय में, दिए गए प्रतिरोध में जो ऊष्मीय ऊर्जा pratyavarti dhara के द्वारा उत्पन्न की जाए की जाए ठीक उतनी ही ऊष्मा को को समान प्रतिरोध से समान समय में दिष्ट धारा का वह मान, दिष्ट धारा का वह मान वर्ग माध्य मूल धारा कहलाता है। जी हाँ, ये क्या कहलाता है? वर्ग माध्य मूल धारा। दिष्ट धारा की वही वैल्यू जो कि समान प्रतिरोध में समान समय में ठीक उतनी ही ऊष्मा उत्पन्न करे जितना कि कौन कर रही थी, एसी। ठीक है ना, जितना कि एसी उत्पन्न कर रही थी। तो एसी के बराबर ऊष्मा उत्पन्न करने के लिए आप जो डीसी वैल्यू करंट की चलाओगे वो कहलाती है आपकी आरएमएस वैल्यू। वो क्या कहलाती है आपकी RMS value, root mean square value. मतलब ये एक तरीके से एसी को डीसी के रूप में समझने का तरीका है कि एसी का प्रभाव जनरेट करने वाली, एसी का प्रभाव उत्पन्न करने वाली डीसी की करंट की वैल्यू क्या होगी। एसी का प्रभाव ठीक उतना ही प्रभाव उत्पन्न करे वो डीसी की वैल्यू क्या होगी। यस, इसको बोलते हैं वर्ग माध्य मूल मान किसका, धारा का। आइए इसका डेरिवेशन करते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सबसे पहले एक साइकिल के लिए, प्रथम चक्र के लिए एक एसी करंट लेंगे और उसके ए प्रथम चक्र के लिए क्या निकालेंगे, हीट निकालेंगे, ऊष्मा निकालेंगे कि प्रथम चक्र में अगर वो विद्युत धारा एसी प्रत्यावर्ती धारा अगर रेजिस्टेंस आर से जाए तो कितनी हीट डेवलप करेगी एक चक्र में। एक चक्र मतलब समय कितना, जीरो से लेकर के टी, एक आवर्तकाल जीरो से लेकर टी में कितनी ऊष्मा उत्पन्न करेगी। अब क्या करेंगे, इसके बाद आपके पास ऊष्मा आ जाएगी। मान लो इसने ऊष्मा कितनी डेवलप करी, एच, इसने ऊष्मा एच डेवलप करी, एच ऊष्मा आ गई। अब हम इसी के संगत एक नया परिपथ बनाएँगे। यहाँ पर एसी की ऊष्मा कितनी आई है, एच। अब इसी के संगत हम एक नया परिपथ बनाएँगे जिसमें रेजिस्टेंस भी आर होगा, जिसमें समय भी टी ही होगा, जिसमें बैटरी अलग होगी क्योंकि यहाँ पे डीसी लगने वाली है और करंट चलेगी आई। कौन सी आई, I R M S, ठीक है ना। तो करंट यहाँ पे चलेगी आई और हम देखेंगे कि समान ऊष्मा अगर ये भी उत्पन्न करता है तो इसकी हीट का वैल्यू क्या होगी, H equal to I square R T. अब क्योंकि जैसा कहा मैंने कि डीसी का वह मान जो समान समय में समान ऊष्मा उत्पन्न करे, तो यहाँ की ऊष्मा और यहाँ की ऊष्मा दोनों क्या है, बराबर है। तो इधर की ऊष्मा ले लो एच ए सी, यहाँ की ऊष्मा एच ए सी, यहाँ की ऊष्मा एच डी सी, और दोनों की ऊष्मा जब आप बराबर करोगे तो आपके पास स्वतः आई का मान निकल करके आएगा, वही होगा आपका वर्ग माध्य मूल वेग। आइए करते हैं इसका डेरिवेशन। चलिए, तो pratyavarti dhara को परिभाषित कीजिए। भाई ये तो परिभाषित तो हम कल ही कर चुके हैं बड़े धूमधाम से कि pratyavarti dhara क्या हुआ करती है, खूब परिभाषाएँ पढ़ ली है ना। pratyavarti dhara वह विद्युत धारा जिसका परिमाण एवं दिशा दोनों समय के साथ निरंतर परिवर्तित होते हैं आवर्ती रूप से। आवर्ती रूप कह लो या एकांतर रूप कह लो, है ना, एक समय के बाद परिवर्ती होते हैं, इसे pratyavarti dhara कहलाती है। इसका निम्न समीकरण है, ये तो कल इसकी हमने पूरी खोज खबर डिस्कवरी कर ली, आई बराबर I zero sine omega T. अब आते हैं pratyavarti dhara के वर्ग माध्य मूल मान और शिखर मान में संबंध। वही मतलब वही वर्ग माध्य मूल मान ही निकालोगे तो शिखर मान के पद में ही आता है। कितना आता है, I R M S, वर्ग माध्य मूल मान बराबर I zero by root two. तो कोई कहे वर्ग माध्य मूल मान निकाल दो तो यही करना पड़ेगा, कोई कहे वर्ग माध्य मूल मान और शिखर मान में संबंध बता दो तो यही करना पड़ेगा। आइए करते हैं वर्ग माध्य मूल मान निकालते हैं। तो देखिए भैया, आपके पास <clears throat> वर्ग माध्य मूल मान का तरीका क्या है निकालने का, ठीक है ना। तो यहां पर क्या देखिए, आपके पास में आई स्क्वायर आर टी को इंटीग्रेट कर दिया है। क्या कर दिया है? आई स्क्वायर आर टी को इंटीग्रेट कर दिया है। I R M S की वैल्यू निकालने के लिए आई स्क्वायर आर टी को इंटीग्रेट कर दिया है। ठीक है, कैसे कर दिया है, इसके पीछे कंसेप्ट है। आप देखो यहाँ पे ये लाइन तो जब जल्दी से लिख दी गई है, आप समझिए जरा इसको, यहाँ से ये लाइन समझ में आएगी। भाई हमने क्या बताया आपको, H A C equal to H D C, book में तो डायरेक्ट लिख दिया जाता है। कितने इंटरवल के लिए? एक इंटरवल के लिए। ये देखिए, एक इंटरवल के लिए H A C equal to H D C, एक इंटरवल मतलब समय, एक चक्र के लिए एच ए सी बराबर एच डी सी। अब एच ए सी मतलब आई स्क्वायर काय का भैया, ए सी का, R into T equal to I किसका, डी सी का स्क्वायर आर इंटू टी। तो दोनों का आर तो सेम है, ठीक है, दोनों का टी भी क्या है, सेम है। तो इस तरीके से आपके पास में जो करंट आने वाली है I D C का स्क्वायर जो है, वो जो करंट बनेगी एक चक्र के लिए आई ए सी का, वो क्या बन जाएगी, स्क्वायर का रूट बन जाएगी। ये कंसेप्ट समझना पड़ेगा आपको, इसको ये लिख लीजिए कहीं पर, ये फीलिंग पकड़ेंगे, इसके बाद आपका ये आगे बढ़ेगा क्वेश्चन, ठीक है ना। यस, अब इसको हमको करना क्या है, हमको इसको एक चक्र के लिए, हमको इसको एक चक्र के लिए क्या है कि इंटीग्रेट करना पड़ेगा। हमको इसको एक चक्र के लिए, एक चक्र यानी कि एक समय अंतराल, एक टाइम पीरियड के लिए हमको इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, तब हमारा आंसर आ जाएगा। आइए तो इसको इंटीग्रेट करता हूं मैं। हम्म, क्या बनेगा देखिए आपके पास, आपके पास जो करंट का समीकरण होता है वो होता है आई ए सी के लिए I zero sine omega T, ये होता है आपका समीकरण। I D C का स्क्वायर बराबर अंडर रूट आई ए सी है। तो यहीं पर मैं यदि सॉल्व कर दूं इसको, क्योंकि यहाँ पर इन लोगों ने सॉल्व किया है वो भी ठीक बात है, बट थोड़ा सा मेरा वाला पार्ट आपको इजी लगेगा, तो I believe कि मैं आपको उस वाले पार्ट से लेकर के चलता हूँ जो मैंने बताना है। चलिए तो इस कंसेप्ट को पकड़िए, ये कंसेप्ट भी आपको समझ में आ जाएगा। इसमें क्या निकालना आपको, धारा का वर्ग माध्य मूल वेग निकालना, मूल, मूल वेग नहीं, वर्ग माध्य मूल मान, ठीक है ना। चार लाइनें यहाँ पे तीन चीजें हैं, वर्ग माध्य मूल मान, किसका, pratyavarti dhara का। तो pratyavarti dhara का वर्ग माध्य मूल ठीक है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे लगा है वर्ग, तो क्या करना पड़ेगा आपको, करंट के हर बिंदु का आप वर्ग कर दीजिए, तो ये हो गया वर्ग। वर्ग के बाद आपको क्या करना है, माध्य करना है। तो माध्य मतलब आपने कहाँ डिवाइड कर दिया, पूरे बिंदुओं का, तो टी बिंदु होंगे क्योंकि एक अंतराल में जीरो से लेकर टी तक का समय होता है। और वर्ग हो गया, माध्य हो गया, और माध्य जब निकालते हैं तो आप क्या करते हैं, हर बिंदु को जोड़ते भी जाते हैं। तो ये हो गया अपने पास में, तो ये अपने पास में कितने आ चुका है, ये आ चुका है अपने पास में आई स्क्वायर और इंटीग्रेट कर दिया dt से, तो क्या निकल गया देखिए, ये वर्ग का माध्य निकला है। इतना पार्ट जो निकला है ये वर्ग का माध्य निकला है, और इसका मूल हम बाद में निकालेंगे, या आप चाहो तो अगर अंडर रूट अभी लगा दोगे तो थोड़ी आपको दिक्कत हो जाएगी। अभी आप यदि अंडर रूट लगा दोगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी, इसलिए बेटर है कि धारा का वर्ग माध्य मूल मान इधर अंडर रूट ना लगा करके आप इधर कर दो कितना, आई स्क्वायर आर एम एस। क्यों? क्योंकि इधर से स्क्वायर हटाओगे तो यहाँ तो रूट आएगा आपके पास में, तो बेटर है कि आप अभी बाद में कर लेना वो प्रोसेस, अभी आप इसको सिंपली इसी तरीके से हल होने दो। बोलो समझ में आ गया सभी को, क्लियर हुआ कि एक बार और बताएँ?
एक बार और बता दीजिए।
चलो देखो क्या है कि हमें वर्ग माध्य मूल मान निकालना है। तो क्या है कि हमें वर्ग माध्य मूल मान निकालना है, तो वर्ग माध्य मूल मान की जो थ्योरी है उसमें हमारे पास देखिए वर्ग भी है, माध्य भी है, मूल भी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वर्ग। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, वर्ग कर दिया, ओके। देन इसके बाद माध्य करना है, तो माध्य क्या होता है, अब भैया बदलने वाली राशि है तो माध्य मतलब सबका जोड़, तो जोड़ करने के लिए क्या करते हैं, इंटीग्रेशन dt के रिस्पेक्ट में, और माध्य के लिए क्या लगाते हैं, पूरे बिंदुओं, तो नीचे आ गया टी, तो ये हो गया वर्ग माध्य। और मूल अभी निकला नहीं है, इसलिए मूल निकालने के लिए या तो यहाँ से रूट लगा दो आप, तो यहाँ से ये पूरे का रूट आ जाएगा, अदरवाइज आप रूट ना लगाना हो तो यहाँ पे भी स्क्वायर करके रख लो और कि बाद में हम रूट लगाएंगे। तो ये अवधारणा यहाँ पे बनती है, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के आपके पास क्या आ गया है, आपको जो वर्ग माध्य मूल मान निकालना है, है ना, तो क्या कर दिया आपने, देखिए आई आर एम एस का square equal to one upon T, ठीक है ना, और यहाँ पे आई का स्क्वायर और यहाँ पे डी टी और जीरो से लेकर के टी तक, ये देखो मैंने जो औसत वाला टी है मैंने ये बाहर रख दिया है। चलो अब इसको हल करते हैं, तो आई आर एम एस का square equal to one upon T, zero से लेके टी, करंट का मान कितना होता है, I zero sine omega T का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा और ये डी टी हो जाएगा। बोलो समझ में आया इतना?
Yes sir.
बोलिए।
Yes sir.
हाँ, तो आई ज़ीरो का होल स्क्वायर बाहर हो जाएगा क्योंकि कांस्टेंट है और टी भी कांस्टेंट है, बाहर हो जाएगा। अंदर केवल क्या बचा, अंदर आपके पास बचा है साइन स्क्वायर ओमेगा टी, ठीक है। और कितना है लिमिट, जीरो से लेकर के टी तक। आइए इसको आराम आराम से सॉल्व करते हैं, पूरा इंटीग्रेशन ही लगना है यहाँ पे। तो आई ज़ीरो का स्क्वायर अपॉन टी, आप सब जानते हैं कि साइन स्क्वायर ओमेगा टी को तोड़ने का तरीका होता है one minus cos two omega T upon कितना टू, ये होता है। और लिमिट कितनी है, जीरो से लेकर टी। यहाँ पर I zero square upon T चलेगा और यहाँ पर क्या चल रहा है, यहाँ चल रहा है I R M S का स्क्वायर, भूलिएगा नहीं। तो देखिए वन अपॉन टू भी कॉमन ले लीजिए, यदि ये टू बाहर आ गया है तो ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, ब्रैकेट के अंदर बचेगा वन और यहाँ पे डी टी है तो one D T minus cos two omega T और क्या है अपने पास में डी टी। अलग अलग यदि कर लिया जाए या ना भी किया जाए तो one minus one D T minus cos two omega T D T. चलिए अलग अलग कर दिया है, जीरो से लेके टी, जीरो से लेके टी। अब आप देखिए कॉस का कोई भी फलन हो, कॉस के फलन की एवरेज वैल्यू एक अंतराल में कितनी होती है। कॉस का फलन है, ये देखिए कॉस का फलन है और जीरो से लेके टी मतलब एक चक्र में, ये जीरो है ये टी है, जीरो से लेके टी एक चक्र में देखिए कॉस की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है, क्योंकि जितना धनात्मक जाता है उतना ही ऋणात्मक जाता है। तो एक चक्कर में जो कॉस का इंटीग्रेशन होता है वो पूरा का पूरा जीरो होता है। तो आप इसको टाइम खराब ना करें, एक चक्कर के लिए कॉस का मान जीरो होता है तो ये जो पार्ट है इसका मान आपको जीरो ही रख देना है, लिख देना है, क्योंकि कॉस थीटा का एवरेज मान का एवरेज वैल्यू एक चक्र के लिए, एक चक्र के लिए कितनी होती है, शून्य होती है, है ना। चाहे आप साइन थीटा का एवरेज वैल्यू ले लो, चाहे कॉस का एवरेज वैल्यू ले लो, एक चक्कर के लिए वैल्यू जीरो हुआ करती है। तो अपने पास कितना आ गया, I R M S का स्क्वायर इक्वल टू हो गया I zero square upon two T, और वन का इंटीग्रेशन कितना आएगा, वन का आएगा टी, और लिमिट कितनी पुट करनी है आपको, जीरो से लेकर के टी। ये लिमिट आपने पुट करनी है जीरो से लेकर टी, पुट कर दीजिए। तो I zero square upon two T capital T equal, bracket में अपर लिमिट है टी और लोअर लिमिट है जीरो, तो टी ही आया और टी से टी क्या हो गया कैंसिल, तो आपके पास मान तैयार हो चुका है। I R M S का whole square is equal to कितना आ जाएगा, आई ज़ीरो का स्क्वायर अपॉन टू, और यदि यहाँ से स्क्वायर हटाएँगे, जो कि हटाना ही था हमको रूट लेने के लिए, क्योंकि क्वेश्चन में कंसेप्ट है वर्ग माध्य मूल्य, तो वर्ग हो गया, माध्य भी हो गया, अब मूल भी लेना था, तो मूल के लिए I R M S equal to हो जाएगा under root I zero square upon two, तो आई ज़ीरो का पार्ट बाहर आ जाएगा, केवल क्या बचेगा, रूट टू वाला पार्ट। तो ये हो गई आपकी धारा का वर्ग माध्य मूल मान। ये एक इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। तो देखिए यहाँ पर इन लोगों ने कॉस टू ओमेगा टी को पूरे तरीके से सॉल्व किया। मैं कहूँगा बिल्कुल मत सॉल्व करिए, सीधे लिख दीजिए जीरो से लेके टी, और टी की वैल्यू बदलने की भी कोई ज़रूरत नहीं। हालाँकि टी होता है T equal to two pi upon omega, सब लोग जानते होंगे आप, T is equal to two pi upon omega, but कोई वैल्यू नहीं है बदलने की। आप तो सीधे टी के टर्म्स में खेलो ना, और सीधे मैंने जो बताया आप उस तरीके से सॉल्व करो। अब बाद में फिर से यहाँ से इसने ओमेगा अपॉन टू पाई किया टी को, अरे क्यों करना, हम सीधे टी के टर्म्स में ही आंसर लाएँगे और आंसर हमारे पास कितना आ जाएगा, I R M S equal to I zero by root two. तो इसने थोड़ा सा डिफिकल्ट बना दिया, इसलिए मैं सोच रहा था कि इस वाले से अपन अवॉइड करें, बट अपने पास जो <clears throat> हो गया फाइनली हमने इस तरीके से कर दिया, अलग से इस शीट पे कर दिया है। तो आप लोगों को करना क्या है, जल्दी से आप इस शीट को देख करके ये डेरिवेशन नोट कर लो, ठीक है ना। ये मैं आपके मेन विंडो में ले आता हूँ। यस, तो जल्दी से आपको करना क्या है, इसको नोट करिए, ठीक है ना। I equal to I zero sine omega T से लेकर के स्टार्ट कर दीजिए, ये आपका रहा डेरिवेशन, प्लीज़ नोट दैट. तो बच्चों ये था धारा का वर्ग माध्य मूलमान। चलिए अब देखिए इस पर क्वेश्चन कैसे आते हैं छोटे-छोटे, उनको देख लेते हैं। कुछ क्वेश्चन हैं यहाँ बड़े रोचक टाइप के। प्रश्न क्रमांक एक जैसे यहाँ पर दिया गया है कि pratyavarti dhara के वर्ग माध्य मूल मान शिखर मान की परिभाषा लिखकर उनमें संबंध स्थापित करो। भाई वर्ग माध्य मूल मान क्या होता है? <clears throat> दो परिभाषा मैंने एक बार अभी बताई आपको। मैंने एक परिभाषा मैंने बताई कि एक चक्र में pratyavarti dhara जितनी हीट बनाए दिए गए प्रतिरोध में, ठीक उतने ही समय में उतनी अमाउंट की हीट उत्पन्न करने के लिए कितनी दिष्ट धारा लगती है, उसको बोलते हैं pratyavarti dhara का ऊष्मीय मान या प्रभावी मान, या उसी को बोलते हैं वर्ग माध्य मूल मान। इसका ऊष्मीय मान, प्रभावी मान, वर्ग माध्य मूल मान उसका नाम है। अब दूसरा इसकी परिभाषा देखिए <clears throat> जो कि बहुत ही सरल है। pratyavarti dhara के एक पूर्ण चक्र में, ये देखिए एक पूर्ण चक्र में धारा के सभी बिंदुओं का वर्ग, पूर्ण चक्र में धारा के सभी बिंदु मतलब तात्क्षणिक मानों का वर्ग, वर्ग ले लिया। <clears throat> मतलब क्या, मान लो यदि यहाँ से यहाँ तक आपके पास I N धाराएँ हैं तो I one का स्क्वायर प्लस आई टू का स्क्वायर प्लस ड ड ड ड ड ड ड I N का स्क्वायर, एक पूर्ण चक्र में धारा के सभी मानों का वर्ग। <clears throat> का मध्यमान मतलब डिवाइडेड बाई टोटल, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपने कितने बिंदु लिए हैं, एन बिंदु, ये हो गया माध्यमान। ओके, के वर्ग, यह मध्यमान नहीं होना चाहिए, माध्यमान होना चाहिए। यहाँ पे माध्य लिखा है, वर्ग माध्य। ओके, का क्या वर्गमूल जो होता है इसे pratyavarti dhara का वर्ग माध्य मूल मान कहते हैं। तो ये परिभाषा आप खुद से बना सकते हो, बहुत ही सरल है, बट इसमें कोई फीलिंग नहीं आ रही कि परिभाषा क्या दे रही है, बट मैंने जो बताई थी वो पूरी फीलिंग वाली और बिल्कुल राइट कंसेप्ट वाली परिभाषा है। ये तो चलो बच्चों वाली हो गई। इसे pratyavarti dhara का आभासी मान भी कहते हैं। <clears throat> अब शिखर मान, शिखर मान क्या होता है? pratyavarti dhara का अधिकतम मान उसी का आयाम, मतलब pratyavarti dhara जब चलती है तो अपने अधिकतम मान को टच करती है किसी बिंदु पर, उस मान को इसका शिखर मान बोलते हैं, उसका आयाम भी बोलते हैं। और आपको पता भी, आपने पढ़ा है कि आई आर एम एस वर्ग माध्य मूल मान जो होता है वो शिखर मान का रूट टू गुना होता, रूट टू भागे होता है। तो शिखर मान बराबर I R M S into root two. तो इस तरीके के संबंध और इस तरीके के छोटे-छोटे सवाल आपको आते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, pratyavarti dhara का चुंबकीय और रासायनिक प्रभाव शून्य क्यों होता है? कल मैंने आपको बताया था कि जो pratyavarti dhara होती है वो एक चक्र में प्लस और माइनस मतलब दिशा बदल देती है, और रासायनिक और चुंबकीय प्रभाव तो आपको पू-, पूरा पता है कि करंट की दिशा पर बहुत ज़्यादा प्रभावी होता है। रासायनिक प्रभाव हालाँकि सिलेबस से कट गया है तो उतना आपको मौका नहीं मिला है, बट फिर भी मैं छोटे शब्दों में बता देता हूँ कि रासायनिक प्रभाव में अगर ये दो इलेक्ट्रोड रखे हुए हैं रासायनिक प्रभाव में तो ये प्लस माइनस है पहले, तो ये एनोड बन जाएगा और ये कैथोड बन जाएगा, और दूसरे चक्र में ये कैथोड बन जाएगा और ये एनोड बन जाएगा। तो आयनन पहले एक दिशा में होगा फिर उल्टा दूसरी दिशा में हो जाएगा। तो पहले आयनन हो जाएगा और फिर संयोजन हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा सब कुछ, है ना, है ना। <clears throat> नहीं, हालाँकि ये केमिकल है बेटा, तो केमिकल में शैथिल्य हानि नहीं आएगी। तो एक दिशा से दूसरी दिशा में, इसलिए आपको किसी प्रकार का रासायनिक प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। और चुंबकीय प्रभाव में तो आप देख ही चुके हैं कि धारा पर डिपेंड करता है, इसलिए पूर्ण चक्र में औसत धारा का मान शून्य होने की वजह से प्रत्याधारा, pratyavarti dhara का ना तो आपको चुंबकीय प्रभाव देखने को मिलेगा, ना आपको रासायनिक प्रभाव देखने को मिलेगा, ठीक है ना। बट यदि आप एक चक्र में कहीं किसी विशेष बिंदु पर देखेंगे तो देखने को मिल जाएगा, परंतु ओवरऑल आपको एक चक्र में पूरे एक चक्र के दौरान आपको देखने को नहीं मिलेगा। और हमारी फ्रिक्वेंसी इतनी तेज होती है 50 हर्ट्ज कि हम लोग पता ही नहीं कर पाते हैं बीच की सिचुएशन को, इसलिए इसको ओवरऑल जीरो ही बोला जाता है। चलिए चलिए अब अगले टॉपिक की ओर आते हैं। अगला टॉपिक है एसी एनालिसिस, सर्किट एनालिसिस। अब हमारा टॉपिक है कि हम जो सर्किट होते हैं डिफरेंट डिफरेंट, उन सर्किट का हम एनालिसिस करेंगे, सर्किट विश्लेषण करेंगे विभिन्न विभिन्न परिस्थितियों में। ओके, सो अभी लिख दीजिए एसी एनालिसिस।
ठीक है ना। मतलब pratyavarti dhara में अलग-अलग सर्किट हैं, उनका हम विश्लेषण करेंगे, अलग-अलग सर्किट का विश्लेषण करेंगे। तो pratyavarti dhara में सर्किट का विश्लेषण करने के लिए हमें तीन, सबसे पहले तीन चीज़ें जाननी जरूरी हैं कि pratyavarti dhara में तीन चीज़ों का हम विश्लेषण करने जा रहे हैं। सबसे पहला है आर। आर यानी प्रतिरोध। तो प्रतिरोध का काम बिल्कुल जैसा एसी में हुआ वैसा डीसी में हुआ करता है और इसका काम है धारा को रोकना, और ये जो होता है धारा को रोक करके अपनी ऊष्मा के रूप में बर्बाद करता है। जो pratyavarti dhara की ऊर्जा होती है या दिष्ट धारा की ऊर्जा होती है, इसको रोक करके किसके में बर्बाद करेगा, ऊष्मीय रूप से बर्बाद करेगा। तो आर जो प्रतिरोध है वो एसी और डीसी के लिए बिल्कुल सेम बिहेव करेगा और इसकी इकाई होती है ओम। इकाई इसकी क्या होती है, ओम। तो हम देखेंगे आर सर्किट के लिए एक्शन देखेंगे। फिलहाल हम पहले पूरे, अ, उनकी जानकारी बता दें। अगला क्या होता है, एल। अगला होता है एल। अगला एलिमेंट जो है एल। एल आपने डीसी में कम ही देखा होगा, बट एसी में आपको एल काम में आएगा। एल बोलते हैं प्रेरक कुंडली, प्रेरक कुंडली। तो एल का एक्शन प्रेरक कुंडली के लिए क्या रहेगा, उसके लिए हम, हम डेरिवेशन डेवलप करेंगे। अब आइए देखते हैं एल का एक्शन क्या रहेगा। तो एल के एक्शन को समझने के लिए एल जो होता है, ये कुंडली को आप अगर किसी सर्किट में लगाएँगे, किसी एसी सर्किट में लगाएँगे, तो जैसे आपने देखा है कि रेजिस्टेंस जो होता है, जो प्रतिरोध होता है, उससे कोई लेना देना नहीं होता है धारा की फ्रिक्वेंसी के साथ कि आवृत्ति कितनी है, इसका आवृत्ति से कोई लेना देना नहीं है। मतलब प्रतिरोध जो होता है वो आवृत्ति से मुक्त होता है। R is proportional to omega, omega की पावर जीरो। जो कोणीय आवृत्ति होती है ओमेगा कहाँ होती है, जो एसी का समीकरण आता है आपके पास में, धारा, धारा का समीकरण आई बराबर I zero sine omega T होती है ये। तो इसमें जो ओमेगा हुआ करता है, इस ओमेगा से प्रतिरोध को कोई मतलब नहीं है, चाहे तुम आवृत्ति तेज रखो चाहे धीरे रखो, उसका कोई मतलब नहीं है। परंतु बच्चों एक्स एल एक प्रकार का कुंडली का प्रतिरोध होता है, परंतु यह कुंडली सॉरी धारा की आवृत्ति पर निर्भर करता है। इसे बोलते हैं, इसके प्रतिरोध को बोलते हैं एक्स एल, और ये कहलाता है प्रेरकीय प्रतिघात।
क्या कहलाता है ये? प्रेरकीय प्रतिघात। Yes, in English inductive reactance, ठीक ना, इसको इंडक्टिव रिएक्टेंस या प्रेरकीय प्रतिघात कहते हैं। तो एक्सएल का मान याद कर लो अभी के लिए। एक्सएल इक्वल टू होता है वन अपॉन ओमेगा एल। ये देखो भैया, ना ना गलत लिख दिया, ओमेगा एल। एक्सएल का मान कितना होता है? Omega L. XL जो होता है, जो प्रेरकी प्रतिघात होता है, ये निर्भर करता है फ्रिक्वेंसी पर, ये निर्भर करता है फ्रिक्वेंसी पर। अब महसूस करो इस बात को कि XL directly proportional to omega है, क्योंकि किसी कुंडली का एल तो कांस्टेंट होता है, पढ़ के आए हो पिछले चैप्टर में भैया। एल तो नंबर ऑफ फेरों पर डिपेंड करता है, एरिया पर डिपेंड करता है, लंबाई पर डिपेंड करता है, त्रिज्या पर डिपेंड करता है। और जब एक बार मार्केट से कुंडली खरीद के आ गए तो ना नंबर ऑफ फेरे बढ़ा सकते हो, ना लंबाई, ना त्रिज्या, ना कुछ। तो भैया एल तो फिक्स हो गया, और बदलो के क्या सप्लाई बदल सकते हो, क्योंकि आप भी बात हो रही है सप्लाई बदलने की। तो अगर ओमेगा बढ़ाओगे तो एक्सएल बढ़ेगा, मतलब अगर जितनी जोर की फ्रिक्वेंसी होगी आपका प्रतिरोध उतना ज़्यादा होगा, प्रतिघात उतना ज़्यादा होगा। तो इसी बात पर बात करते हैं कि अपने पास जो डीसी में अगर आप लगा दोगे किसी कॉइल को, डीसी में अगर किसी कॉइल को लगा दोगे, ये एक एक मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे कि डीसी में अगर कॉइल को लगा दिया जाए तो इसका प्रतिघात कितना होगा भाई साहब। डीसी की फ्रिक्वेंसी बेटा होती है जीरो, क्योंकि डीसी डांस करती ही नहीं है, ऊपर नीचे होती ही नहीं है। तो डीसी का ओमेगा कितना होता है? जीरो होता है। और डीसी का ओमेगा जीरो होने से इसका जो एक्सएल होता है, ओमेगा एल जो होता है जीरो इंटू एल बराबर कितना? जीरो। इसलिए जो कॉइल होती है, जो प्रेरक कुंडली होती है, वो डीसी के लिए किसी भी प्रकार की प्रति प्रतिघात ऑफर नहीं करती है। और एक्सएल बराबर जीरो हो गया, मतलब जो कॉइल होगी वो एक आदर्श पट्टिका के समान व्यवहार करेगी। हाँ, बट जिस मटेरियल की बनी है बच्चों उसका कुछ तो रेजिस्टेंस होगा, मगर खुद की तरफ से कुछ नया ऑफर नहीं होगा। जो मटेरियल बनी है, जिसका स्टील की बनी है, तो उसका खुद का थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस होगा, वो मिल जाएगा। मगर यहाँ पर जो आपको एक्सेल मिल रहा था वो नहीं मिलेगा आपको, ठीक। तो इसलिए क्योंकि डीसी के लिए रेजिस्टेंस कितना हुआ करता है? जीरो। डीसी के लिए रेजिस्टेंस कितना है? जीरो। डीसी के लिए ये करंट को आराम से जाने देती है कि करंट जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट एसी में आप जितनी फ्रिक्वेंसी बढ़ाते जाओगे, आवृत्ति बढ़ाते जाओगे, एक्सेल आपका बढ़ता जाएगा। क्लियर है ना? एक्सेल आपका एसी में बढ़ता जाएगा। तो एक्सेल प्रोपोर्शनल टू ओमेगा, एक बार फिर से बोलूंगा, XL equal to omega L. और इसकी इकाई क्या होती है बच्चों? इसकी इकाई होती है ओम। इसकी इकाई होती है ओम, क्योंकि ये एक प्रकार का प्रतिरोध ही है।
मगर प्रतिरोध कैसा है? जो फ्रिक्वेंसी पर डिपेंड करे, जो फ्रिक्वेंसी पर डिपेंड करे। मान लो मतलब रेजिस्टेंस क्या कहता है? रेजिस्टेंस कहता है धारा से कि तुम चाहे डांस करके निकलो, धारा एक बारात है तो रेजिस्टेंस बोलता है धारा से कि चाहे तुम नाच गाना करके हमारे घर के सामने से निकलो या शांतिपूर्ण तरीके से निकलो, हमें तो तुम्हें रोकना ही है, हम तो तुम्हें रेजिस्टेंस देंगे ही देंगे। मगर इंडक्टर क्या कहता है? इंडक्टर कहता है कि तुम अगर शांतिपूर्ण तरीके से बिना डांस करते हुए निकल जाओगे, मतलब ओमेगा बराबर जीरो रखोगे तो हमारा एक्सेल कितना रहेगा? जीरो। और अगर डांस दोंदरा करके निकलोगे तो हमारा, अगर तुम्हारा ओमेगा बढ़ेगा तो एक्सेल भी बढ़ेगा। समझ गए ना? मतलब एसी को किससे प्रॉब्लम है? इसके वाइब्रेशन से प्रॉब्लम है, इसकी फ्रिक्वेंसी से प्रॉब्लम है। ये हो गया XL. XL equal to omega L. और बच्चों ओमेगा आपने एलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, omega equal to two pi upon T होता है और वन अपॉन टी को अपन एफ रख कर देते हैं तो बेटा ये टू पाई एफ भी बन जाता है। तो कहीं कहीं पर आपको ये two pi F into L के रूप में मिलेगा। So omega equal to two pi F into L. ठीक, यस। तो इतना जो मैंने बताया है एसी एनालिसिस के लिए, सबसे पहले मैंने इंडक्टर वाला पार्ट बताया है, इतनी आप जल्दी से इसका फोटो ले लें, फिर आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम कैपेसिटर वाला पार्ट पढ़ेंगे और पढ़ेंगे कैपेसिटर का प्रतिघात। तो इसको बोलते हैं प्रेरकीय प्रतिघात और कैपेसिटर को बोलते हैं संधारित्र। तो संधारित्र का प्रतिघात कहलाता है संधारित्रीय प्रतिघात। <clears throat> बोलो डन, क्लियर है?
Yes sir done sir.
okay, चलिए तो अब पढ़ते हैं अगला प्रतिघात भाई साहब, जिसका नाम है धारितीय प्रतिघात। तो अब धारितीय प्रतिघात मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, जब मैं डीसी सर्किट आपको पढ़ाता था, दिष्ट सर्किट पढ़ाता था, डीसी वोल्टेज के सर्किट पढ़ाता था, और मैं एक कैपेसिटर को लेकर के यहाँ पर एक डीसी बैटरी लगाता था 6 वोल्ट की, तो क्या होता था, और इस क्लास में मैंने एक्सपेरिमेंट भी किया था, है ना, कि 6 वोल्ट की बैटरी ले करके आप इसको यदि लगाते थे तो ये प्लस और माइनस फटाफट चार्ज होता था, और ये 6 वोल्ट होता था तो ये भी कितना हो जाता था, 6 वोल्ट। इसके बाद इसमें से कोई करंट फ्लो नहीं होती थी, <clears throat> मतलब करंट फ्लो नहीं होती थी, मतलब I equal to कितना, जीरो। अरे भाई टंकी भर गई, अब उसके बाद आवेश आगे नहीं बढ़ेगा।
Yes sir. Yes sir.
करंट बराबर ज़ीरो, और करंट बराबर ज़ीरो को फिजिक्स की भाषा में बोला जाता है रेजिस्टेंस इक्वल टू कितना? इन्फिनिटी। अब देखिए इस कंसेप्ट को समझिए एसी के मायने में। ये आपके पास में एक एसी सप्लाई लगी हुई है और यहाँ पर आपके पास में कोई कैपेसिटर लगा हुआ है। तो बच्चों एसी के फेवर में, एसी के दृष्टि में कैपेसिटर का जो रेजिस्टेंस होता है उसे बोलते हैं, प्योर कैपेसिटर का रेजिस्टेंस कहलाता है। प्रेरकीय प्रतिघात नहीं कहेंगे, धारतीय प्रतिघात कहेंगे। क्या बोलेंगे? धारतीय प्रतिघात, कैपेसिटिव रिएक्टेंस। रिएक्टेंस को एक्स से शो करते हैं, सी फॉर कैपेसिटर, और X C equal to one upon omega C. ये देखिए X C equal to one upon omega C, और यहाँ पे क्या दिख रहा है? सी तो कांस्टेंट है भाई, खरीद के लाए कांस्टेंट हो गया। X C is inversely proportional to omega. जी हाँ, X C inversely proportional to omega मतलब फ्रिक्वेंसी जितनी ज्यादा होगी धारतीय प्रतिघात उतना कम होगा। जितनी हाई फ्रिक्वेंसी की आप करंट भेजोगे धारतीय प्रतिघात उतना कम होगा। और आप देखिए डीसी के लिए ओमेगा जीरो होता था, डीसी के लिए फ्रिक्वेंसी होती नहीं थी, डांस होता नहीं था, तो डीसी के लिए ओमेगा जीरो होता था। और अगर आप ओमेगा जीरो रख देंगे तो एक्स सी बराबर कितना आएगा? इन्फिनिटी आएगा, मतलब अनंत प्रतिरोध, मतलब फुल चार्ज हो जाएगा और किसी प्रकार की धारा को यहां से ये वहत नहीं करेगा। समझ में आ गया? फुल चार्ज होके डिस्कनेक्ट हो गया, ओपन सर्किट बन गया और एक्स सी बराबर इन्फिनिटी हो गया। तो आपने देखा कि तीन प्रकार के प्रतिरोध के दर्शन होते हैं एसी सर्किट के लिए। प्रतिरोध को प्रतिरोध ही बोला गया, एल के लिए इंडक्टर के लिए प्रतिघात बन गया और कैपेसिटर के लिए भी प्रतिघात बन गया, बट इंडक्टर के लिए था प्रेरकी प्रतिघात और कैपेसिटर के लिए बना ये धारतीय प्रतिघात। फॉर्मूले एक्स एल बराबर ओमेगा एल प्रेरकी प्रतिघात का, और X C equal to one upon omega C. याद रखिएगा X L proportional to omega frequency के साथ बढ़ेगा और X C inversely proportional to omega with क्रमानुपाती ओमेगा मतलब फ्रिक्वेंसी के साथ घटेगा। फ्रिक्वेंसी बढ़ेगी तो एक्स सी घटेगा। तो दोनों का यदि कर्व देखा जाए तो बड़ा मजेदार कर्व बनता है। देखिए X C proportional to omega, गलत बोल गया, X L proportional to omega, और दूसरा X C inversely proportional to omega. तो यदि मैं दोनों का ग्राफ बनाऊं, ये एक्स एल का बनाऊं और ये ओमेगा का बनाऊं, तो X L proportional to omega straight line बनेगी। क्यों? क्योंकि दोनों में डायरेक्टली रिश्तेदारी है, X L proportional to omega. और दूसरा यदि मैं ग्राफ बनाऊं, एक्सएल हो गया है, अब मैं एक्स सी वाला यदि मैं ग्राफ बनाता हूं, देखिए एक्स सी वाला, तो यहीं पर एक्सएल ले लूं और इसी में एक्स सी जो है ओमेगा के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो व्युत्क्रमानुपाती का ग्राफ ये आता है इस तरीके से।
तो आप ध्यान से देखिए, एक बिंदु आ रहा है यहाँ पे, जहाँ पे दोनों के प्रतिरोध बराबर हो गए हैं, दोनों के प्रतिघात बराबर हो गए हैं। मतलब ये जो बिंदु है यहाँ पे एक्सएल आया और ब्लैक एक्सिस के लिए क्या आया, एक्सी आ गया। तो ये जो दोनों बिंदु हैं यहाँ पे आप कह सकते हो कि ये जो बिंदु है, इस बिंदु पर एक्सएल इक्वल टू कितना, XC, क्योंकि जितना एल का प्रतिघात आया है उतना ही
X C X C का
एक्सी का प्रतिघात आया है, सी का प्रतिघात आया है। और इसके कॉरस्पॉन्डिंग आने वाले समय में आप पढ़ेंगे जो फ्रिक्वेंसी आएगी एक्सएल बराबर एक्सी के कॉरस्पॉन्डिंग जो फ्रिक्वेंसी आएगी, जो आवृत्ति आएगी, उस आवृत्ति को बोलेंगे आप अनुनादी आवृत्ति। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बनेगी अनुनादी आवृत्ति। हालाँकि जिक्र पहले कर दिया है मैंने, अभी इसका कोई काम नहीं आया है, बट बाद में पढ़ेंगे। ग्राफ तो मैंने बता ही दिया, अलग-अलग ग्राफ देखना तो अलग-अलग ग्राफ देख लो। एक्सएल का ग्राफ देखना है फ्रिक्वेंसी के साथ तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, और एक्ससी का ग्राफ अलग से देखना है किसके साथ, <clears throat> frequency के साथ, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल। इस तरीके से ग्राफ आएगा। तो दोनों ग्राफ आपके रेफरेंस बुक में बने हुए हैं, कुछ ज़्यादा ही डिटेल में चले गए हैं। वापस आते हैं, देखिए तो हमारे पास तीन प्रकार के हमने सर्किट एलिमेंट पढ़ लिए, हमने पढ़ लिया आर, हमने पढ़ लिया एल, हमने पढ़ लिया सी, प्रतिघात पढ़ ली हमने। अब हमारा टॉपिक है प्रतिरोध हो गया, प्रतिघात हो गया, अब हम आगे पढ़ने वाले हैं प्रतिबाधा। जब आप किसी दो सर्किट एलिमेंट को मिक्स कर दो, जब आप किन्हीं दो एलिमेंट को मिक्स कर दो तो आपके पास में जो सर्किट का कुल प्रतिरोध होता है उसे बोलते हैं आप प्रतिबाधा, ठीक है ना। जब आप दो सर्किट एलिमेंट को मिक्स कर देंगे तो जो आपके पास तुल्य प्रतिरोध निकलेगा वो प्रतिबाधा कहलाएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए कम से कम दो, ये आपके पास में एल है और आपने इसके साथ रेजिस्टेंस मिक्स कर दिया है, ये देखिए, तो इस सर्किट को बोलोगे एल आर सर्किट बोलोगे या आर एल सर्किट बोलोगे, एल आर बोलोगे या आर एल बोलोगे, कुछ भी बोल दो। अब देखा जाए तो इसका जो प्रतिबाधा आएगी, प्रतिघात आएगा, कितना आएगा, एक्सएल, और इसका कितना आएगा भाई साहब, are.
X R yes sir
तो इसका जो कुल प्रतिरोध बनेगा उसको बोलोगे जेड। क्या बोलोगे, Z.
Z
और मैं आपको डेरिवेशन कराऊंगा तो आपको पता चलेगा कि जेड जो होता है, जेड का परिमाण जो होता है वो आएगा under root R square plus XL का होल स्क्वायर। जिन लोगों ने पढ़ा है पुराने लेक्चर्स उनको पता होगा, और नए बच्चे घबराए नहीं, अभी डिराइव कर देंगे। यह आ गया जेड का मॉड निकलेगा, तो जेड क्या कहलाएगा, पूरे सर्किट की प्रतिबाधा कहलाएगा।
तो प्रतिघात देख लिया, प्रतिरोध देख लिया और प्रतिबाधा भी देख लीजिए। अगला देखते हैं, आपके पास एक है रेजिस्टेंस आर और साथ में कनेक्टेड है सी। तो जो आपके पास सर्किट बनेगा उसकी ये देखिए, इसका रेजिस्टेंस तो आर होता है और इसका पता आपको एक्स सी होता है। तो जो रेजिस्टेंस बनेगा बच्चों वो बनेगा जेड का मॉड बराबर कुल प्रतिघात प्रतिबाधा बराबर R square plus X C का होल स्क्वायर। अब मैं आपको थोड़ी सी यहाँ लाइन, एक लाइन और इम्पोर्टेंट बताए देता हूँ, अभी पहले एक और हो जाए उसके बाद बताऊंगा तो और अच्छा लगेगा। आर एल सी तीसरा सर्किट, तो इसका जो प्रतिबाधा आएगा जेड का मॉड बराबर R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर आएगा या X C minus X L का होल स्क्वायर आएगा, डिपेंड करेगा मजबूत कौन है।
Root R square
अगर एल बड़ा है सी से तो X L minus X C हो जाएगा, और अगर एक्स सी बड़ा है एक्स एल से तो X, X C minus X L हो जाएगा।
XL minus X
तो फिलहाल एल, एल एक्स एल बड़ा है एक्स सी से, तो इस पर ज़्यादा जोर मत दीजिए, अभी आपको सब समझ में आएगा। फिलहाल केस में एक्स एल बड़ा है एक्स सी से। अब मैं जो आपको एक चीज़ बताने वाला था उस पर डिस्कस कर लूँ। क्या बताने वाला था? यहाँ पर ये जो जेड का मॉड दिख रहा आपको, ये आपको कॉम्प्लेक्स नंबर की याद दिला रहा होगा कि अगर आपके पास कॉम्प्लेक्स नंबर होता था जेड बराबर ए प्लस आई बी, तो mod of Z equal to होता था mod of under root A square plus B square. बिल्कुल सही। तो यहाँ पर आपके पास जो जेड बनेगा वो भी एक कॉम्प्लेक्स राशि बनेगी और वो बनता है आर प्लस आयोटा की जगह जे यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी में, जे एक्स एल। तो ये चीज़ थोड़ी सी नोट कर लो, अभी तो काम में नहीं आएगी, फ्यूचर में बहुत काम में आएगी। अगर इलेक्ट्रिकल वगैरह लेके पढ़ोगे तो बहुत काम में आएगी। R equal Z equal to R plus J X L, Z equal to R plus J X L. और don't worry, अभी थोड़ी देर बाद मैं बताऊंगा तो आपको वो भी समझ में आ जाएगी ये कैसे होता है।
L C circuit
<clears throat> हाँ, एक और है एलसी सर्किट। तो भैया एलसी सर्किट का रिस्पॉन्स हमारे सिलेबस में तो नहीं है, बट देख लीजिए ये एलसी सर्किट है। तो अपने सिलेबस में सारे के सारे सीरीज सर्किट हैं और पैरेलल में केवल एक सर्किट है जिसका नाम है टैंक सर्किट बोलते हैं जिसको, एल ए और ये सी ए। थोड़ा सा ये सर्किट हमारे को पढ़ना है, ज़्यादा नहीं पढ़ना है, इसका केवल लिखा हुआ है सिलेबस में आपके, एलसी सर्किट का गुणात्मक विश्लेषण।
ये आपके सिलेबस की लाइन है। एलसी सर्किट का गुणात्मक विश्लेषण, मतलब केवल इसके गुणों के बारे में जानना है। तो ये पैरेलल एलसी सर्किट है बच्चों। आपके जितने भी मोबाइल होते हैं, जितने भी एंटीना यूजिंग डिवाइस होते हैं, इसमें सब में ये लगा होता है। इसको बोलते हैं टैंक परिपथ। क्यों बोलते हैं टैंक परिपथ? तो नाम समझ में आ गया होगा। इसके अंदर देखो इतनी बड़ी टंकी बन रही ना, इसलिए इसको बोलते हैं टैंक परिपथ। और इसका काम क्या होता है बच्चों? इसका काम होता है विद्युत चुंबकीय तरंगे बनाना। जी हाँ, तो ये जो परिपथ होता है ये विद्युत चुंबकीय तरंगे बनाता है, रेडियो तरंगे। जो आप मोबाइल में जब कॉल करते हो तो आपको उस समय तो पता नहीं चलता, मगर आपका ये परिपथ विद्युत चुंबकीय तरंगे बनाता है और उन तरंगों के ऊपर आपकी ऑडियो एनर्जी को लोड करता है। ठीक उसी प्रकार से जैसे कि एक ट्रक के अंदर सब्जियाँ लोड करके एक जगह से दूसरे जगह तक भेजी जाती हैं, उसी तरीके से आपका ऑडियो सिग्नल इस विद्युत चुंबकीय तरंगों के अंदर, ये देखो सिग्नल जा रहा है, हेलो छत्रपाल क्या हाल चाल है, स्कूल छोड़ के क्यों चले गए हो, तुम्हारी बहुत याद आती है। ये देखो ये सिग्नल आपने लोड कर दिया है और ये सिग्नल आपने लोड करके आगे बढ़ा दिया है। तो ये एक दूसरा विषय है, जो लोग कम्युनिकेशन की दिशा में जाएँगे उसको ही दूर दूर तक पढ़ेंगे कि आखिर ऑडियो सिग्नल किस तरीके से लोड होता है रेडियो फ्रिक्वेंसी के ऊपर और किस तरीके से सिग्नल भेजा जाता है। बस अपना काम इतना है कि अपन इसको टैंक सर्किट पढ़ें। और टैंक सर्किट क्या करता है? टैंक सर्किट जो होता है रेडियो तरंगे बनाता है, रेडियो वेव्स बनाता है, जनरेट करता है अलग अलग फ्रिक्वेंसी की, ठीक है। और ये क्या करता है, इसका काम होता है एलसी ऑसिलेशन करना। एल सी, एल मतलब ये है, सी मतलब ये है, और ये ऑसिलेशन करता है। अरे भैया ऑसिलेशन करेगा तभी मतलब वाइब्रेट करेगा, और वाइब्रेट करेगा मतलब कौन वाइब्रेट करेगा? ऊर्जा को दोलित करेगा, और दोलायमान ऊर्जा ही तो होती है क्या? विद्युत चुंबकीय तरंग। विद्युत चुंबकीय तरंग में दोलायमान ऊर्जा, दोलायमान कण जो होते हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगे बनाते हैं। तो चलो खैर बाद में पढ़ेंगे, अभी इसको जब आएगा, नहीं तो टॉपिक से बहुत दूर चले जाएँगे। मेन अपन को क्या पढ़ना है, एलसी पैरेलल सर्किट का गुणात्मक विश्लेषण करना है, वो अपन कराएँगे। आगे पढ़ते हैं। तो ये तो हो गई पूरी जानकारी। अब हम वन बाई वन पूरे सर्किट के बारे में पढ़ेंगे, आपको तीनों सर्किट के बारे में मैं आपको पढ़ाऊंगा, L circuit, C circuit, R circuit. बस फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए कि आर का फॉर्मूला तो आर होता है, एल का फार्मूला एक्सएल होता है और उसका फार्मूला एक्स सी होता है, X equal to one upon omega C. आइए तो विश्लेषण करते हैं पहले सर्किट का, एसी एनालिसिस करते हैं, मतलब कि pratyavarti dhara एनालिसिस किसका, प्योर आर का। तो पहला सर्किट हमारे कोर्स में है प्योर आर सर्किट, शुद्ध क्या बोलेंगे? शुद्ध रजिस्टिव प्रतिरोधीय परिपथ, शुद्ध प्रतिरोधीय परिपथ का हम विश्लेषण करने जा रहे हैं। कैसा विश्लेषण? एसी विश्लेषण। तो आइए दोस्तों, ये हमने लगा दिया प्योर रेजिस्टेंस आर बिना किसी मिलावट के, और किसमें लगाया है?
एसी में
एसी सप्लाई में लगाया है। एसी सप्लाई में वोल्टेज टनाटन चमक रहा है, V equal to V zero sine omega T. Yes, V equal to V zero sine omega T. जैसे ही वोल्टेज आपने लगाया, ये प्लस है, ये माइनस है, फिर मोमेंटरली ये माइनस हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। तो करंट धारा, मान लीजिए किसी समय जब ये प्लस था, ये माइनस था, उस समय ये धारा यहाँ से चलना शुरू होती है। ओके, यस। तो आइए फेजर डायग्राम बना लेता हूँ मैं। वोल्टेज देखिए कुछ इस तरीके से, स्टार्टिंग कहाँ से होगी? जीरो से, क्योंकि साइन का फंक्शन है, तो जीरो से ये वोल्टेज चलना शुरू हो गया। ये देखिए अधिकतम मान कितना है? We zero. चलिए अब करंट की बात आती है तो भाई साहब current I is equal to होता है we upon कितना? आर. सो we की वैल्यू है V zero sine omega T upon कितना? आर. इस आर का प्रभाव केवल we not के ऊपर पड़ेगा और we not upon are.
आई
जब वोल्टेज में आप किसी चीज़ को भाग दोगे तो कम हो जाएगा कि ज़्यादा हो जाएगा?
कम हो जाएगा।
कम हो जाएगा, और एक करंट की वैल्यू सेटल हो जाएगी और ये बन जाएगा I naught sine omega T. So current equal to आ गई I equal to I naught sine omega T. तो मजे की बात क्या है कि वोल्टेज और करंट एक ही धुन में गाना गा रहे हैं, हम साथ साथ हैं। देखिए वोल्टेज का भी फेज़ क्या है? ओमेगा टी, डायनेमिक फेज़, और इसका भी फेज़ क्या है? ओमेगा टी। मतलब दोनों कह रहे हैं कि हम साथ में चलेंगे, जैसे तुम चलोगे वैसे हम चलेंगे, सेम फेज में।
मिले सर मेरा
बिल्कुल मिले सुर मेरा तुम्हारा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे V zero sine, sine omega T है, साइन ओमेगा टी, बट जो करंट का मैग्नीट्यूड आएगा, क्योंकि वो वोल्टेज के डिवीजन से बना है, तो करंट थोड़ी सी कम होगी वोल्टेज की मात्रा में, मतलब परिमाण की मात्रा में। हालाँकि वोल्टेज और करंट की तुलना आप नहीं कर सकते हो क्योंकि वोल्टेज अलग मात्रा है, करंट अलग मात्रा है। बट यदि वोल्टेज 9 वोल्ट रहा होगा
आठ आएगा।
तो करंट उसकी कम रहेगी। मान लो रेजिस्टेंस अगर आपका 3 है, तो अगर परिणामी वोल्टेज आपका वो उच्चिष्ट वोल्टेज 9 था और 9 में आपने 3 का भाग दे दिया तो भाई साहब 3 ही तो बनेगा।
Yes sir.
यस और नो? मतलब <clears throat> ये थोड़ा सा कम आएगा। तो आइए मैं करंट की फेजर बनाता हूँ, बड़ा मजा आने वाला करंट की फेजर को देख करके। ये देखिए करंट की फेजर थोड़ी सी कम जाएगी, ये गई।
क्योंकि वोल्टेज से डिवाइड हुई है तो कम तो बनेगी भाई साहब। ये देखिए, बाकी हाथ जहाँ इसका उठेगा वहाँ इसका उठेगा, तुम जैसे नाचोगे हम वैसे नाचेंगे, बिल्कुल सेम फेज में है। यस, इसको बोलते हैं सेम फेज। तो यदि दोनों की इक्वेशन लिख दी जाए यहाँ पर इसी बात पे, तो करंट की इक्वेशन बनेगी I zero sine omega T, और ऊपर जो वोल्टेज की इक्वेशन बनेगी V equal to V zero sine omega T. तो ये हो गया एसी रिस्पॉन्स। अब इसका फेजर डायग्राम बनाता हूं मैं। ये कौन सा डायग्राम है? वेव डायग्राम, मतलब तरंग चित्र, तरंग चित्र है ये, वेव चित्र, तरंग चित्र। अब मैं क्या बना रहा हूं? फेजर डायग्राम। ये लो भाई साहब फेजर डायग्राम, ये फेजर डायग्राम अपन ने बनाया। किसी क्षण पर देखो भाई साहब V equal to V zero sine omega T. Omega T का मतलब क्या होता है? थीटा, बताया था मैंने। थीटा बराबर कितना?
Omega
omega T. यदि भूल गए तो एक बार फिर बता देता हूं। थीटा ओमेगा इक्वल टू होता है कोणीय वेग बराबर कोणीय विस्थापन बटे समय अंतराल, तो थीटा इक्वल टू कितना है?
theta upon
Omega t. यस, तो ये ओमेगा टी ही है थीटा। तो यस, ये देखिए शुरुआत में, शुरुआत में यहाँ पे थीटा इक्वल टू कितना? जीरो। टी समय के बाद ये वोल्टेज का फेजर गया। टी समय के बाद वोल्टेज का कोण कितना है? देखो ओमेगा टी है, है कि नहीं है?
yes sir.
T समय पर वोल्टेज का जो कोण बन रहा है वो कितना है? ओमेगा टी। मतलब टी समय पर वोल्टेज का कोण है ओमेगा टी। और ये देखो ये वोल्टेज का अधिकतम मान कितना है? We zero, we not. और उसी समय ओमेगा टी फेजर पर करंट भी जा रही है, उसी फेज में जा रही है, तो इसके ऊपर करंट बना दिया, परंतु करंट का मान परिणाम थोड़ा सा पीछे है, तो यहाँ पे क्या आएगा? आई नॉट। तो ये है बच्चों इसका फेजर डायग्राम, इसको बोलते हैं कला चित्र। बोलो ये चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? ये इंपॉर्टेंट है। ये देखो ये क्या था? थीटा इक्वल टू जीरो, या इसी को बोलते हैं थीटा इक्वल टू जीरो हो गया ये। और थीटा से ओमेगा टी डायरेक्शन में वोल्टेज भी है और ओमेगा टी डायरेक्शन में करंट भी है, परंतु वोल्टेज का उच्च मान करंट के उच्च मान से ज़्यादा है, तो we zero आगे आई जीरो पीछे। बोलो डन,
Yes sir.
पूरा क्लियर हो गया अच्छे से। श्री अलग से बोलें क्या? क्लियर हुआ?
Yes sir. Yes sir.
हम्म, चलिए तो ये आपका डायग्राम हो गया, इसको one shot में क्लिक कर लो भाई साहब इसको। चलो इसको फोटो ले लो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। ये हो गया अपने पास प्योर आर सर्किट, सर्किट का विश्लेषण हो गया, ये शुद्ध प्रतिरोधीय परिपथ का विश्लेषण। चलिए ये देखिए दिग्दर्शिका का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 21। एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में विशुद्ध प्रतिरोध लगा हुआ है, वही विशुद्ध मतलब शुद्ध प्रतिरोध लगा हुआ है। परिपथ में धारा के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। इस परिपथ में धारा और वोल्टेज के बीच कितना कालांतर है? बोलो भैया कितना कालांतर आएगा?
Omega T sir.
Omega कालांतर क्यों आएगा? दोनों सेम फेज में थे, कालांतर जीरो नहीं होगा।
ये
ओमेगा तो आवृत्ति होती है, कालांतर कितना होगा? जीरो। देखो दोनों गाना गा रही है, मिले सुर मेरा तुम्हारा, सेम फेज में है ना,
जी सर.
तो कालांतर कितना होगा यहाँ पे? जीरो।
Zero.
Okay, कालांतर फाई से डिनोट करते हैं, कालांतर जीरो होगा। एक लाइन और लिख देता हूं मैं आपके लिए बेटा, V equal to V zero sine omega T आया है, I equal to I zero sine omega T plus phi अगर बनता तो अभी आपने देखा है फिलहाल करंट की क्वेश्चन आई है I equal to I zero sine omega T, तो बोलो फाई का मान कितना है? जीरो ही तो है ना।
Yes sir.
हाँ, तो यहाँ पर फाई का मान जीरो है। धारा और वोल्टेज के बीच समय के साथ परिवर्तन आरेख के द्वारा प्रदर्शित कीजिए। मतलब जो जो मैंने पढ़ाया है वो सब कुछ इसने पूछ लिया है कि धारा और इसके साथ समय का आरेख बनाइए। चलिए तो कैसे करेंगे देख लो भाई साहब। सबसे पहले वोल्टेज की वैल्यू ले ली है, फिर इसके बाद डिवाइड कर दिया, और ये देखो ऊपर प्रत्यावर्ती विद्युत वाहक बल, नीचे प्रत्यावर्ती धारा। क्लियर है?
Yes sir.
हम्म।
Yes
चलिए तो अगला देखते हैं। अगला है हमारे पास में एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में विद्युत वाहक बल E बराबर E naught sine omega T। अब चाहे भैया कहीं पर E बराबर E नॉट लगा दे या V बराबर V naught लगा दे, वो केवल लगाने की बात है, कोई ज़्यादा विशेष फर्क नहीं आता है। यस, तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि ये इस प्रकार का विद्युत वाहक बल लगा दिया गया है और आपको निकालना है, उसमें बहने वाली धारा के लिए व्यंजक स्थापित करना है। मतलब कौन सा परिपथ है ये? शुद्ध प्रेरकीय परिपथ है। अगला जो हम बताने वाले हैं शुद्ध प्रेरकीय परिपथ है, और इसमें आपने सप्लाई लगा दी है, ये सप्लाई है आपके पास विद्युत वाहक बल ई। एक्चुअली क्या होता है कि देखो ये जो एसी के केस में आप क्या लगाते हो, विद्युत वाहक बल ही लगाते हो, कोई बैटरी तो लगती नहीं है। बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध होता है तो वहां पर फंडा चलता है E माइनस I R.
बट यहाँ पर कोई आर का फंडा नहीं होता है बैटरी के लिए, इसलिए यहाँ पे सीधे विद्युत वाहक बल ही चलना चाहिए देखा जाए तो। सही तरीका क्या है, विद्युत वाहक बल ही लगाओ, मतलब वी लगाना ही, वी लगाना गलत है देखा जाए तो, क्योंकि बैटरी के केस में वी बराबर ई माइनस I R होता है, बट ये तो सीधे इसमें कोई रेजिस्टेंस फजिस्टेंस की बात ही नहीं आती है, जितना उत्पन्न होता उतना मिलता है। तो
Sir I R equal to zero तो वह बचेगा V equal to E
हाँ, V equals to ई बचेगा, बिल्कुल सही बात है। R equal to zero actually, R equal to zero, उसमें कोई ऐसी, अ, मतलब डिवाइस नहीं होती कि बैटरी का पानी भराओ, ये भराओ भराओ, इलेक्ट्रोलाइट भराओ, विद्युत अपघट्य वगैरह, तो इसलिए V equal to ई हो जाएगा।
zero.
चलो तो खैर E बराबर E zero sine omega T, ठीक है, लगा दिया। आगे पढ़ते हैं। हाँ अगला देखो भाई साहब, ये लगा दिया। अब देखो ऊपर, ऊपर भाई साहब ने ई बोला है और नीचे शुरुआत कैसे करी है, वी से। तो महान है किताब छापने वाले, आपकी मर्जी जो, कोई दिक्कत नहीं है, वी से स्टार्ट कर दो, ई से स्टार्ट कर दो, बट होना चाहिए ई। मान लो चित्र में दर्शाए अनुसार एक प्रेरक कुंडली जिसका स्वप्रेरकत्व एल है कि सिरों के बीच में प्रत्यावर्ती विद्युत वाहक बल, अब विभवांतर का सिंबल है, कोई दिक्कत नहीं, तुम भी लिख देना विद्युत वाहक बल भी है, मतलब यहाँ पर विद्युत वाहक बल को इसने क्या मान लिया, वी मान लिया, लगाया गया है। अब आप जानते हैं कि यदि इससे विद्युत वाहक बल लगाओगे तो परिवर्ती धारा आई बनेगी, और परिवर्ती धारा अगर आई बनती है तो यदि ये प्लस है, यदि ये माइनस है, तो इसका प्रेरक का काम क्या है, धारा के बदलाव के विपरीत दिशा में अपना खुद का स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल बनाना। तो भैया स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल कितना होता है, पढ़े होगे E equal to minus L D I by D T. आइए तो प्रेरित विद्युत वाहक बल बनाते हैं E equal to minus L D I by D T. Clear? तो किसी क्षण टी पर प्रेरित विद्युत वाहक बल बराबर minus D I by D T. अब देखो भाई, यहां पर जो है ये, ये वाली लाइन का कोई यूज नहीं है, किरचॉफ विरचॉफ का नियम मत लगाइए। आप ये समझिए कि इसके ऊपर जो विद्युत वाहक बल आएगा वो कितना आएगा, सीधा सीधा L D I by D T, बस और कुछ नहीं। माइनस साइन किसको दिखा रहा है, दिशा को दिखा रहा है। ये रेजिस्टेंस तो यहाँ पे है ही नहीं है, तो ये लाइन मैं आपसे कहूँगा कि ये लाइन का कोई मतलब यूजलेस है, इस लाइन को बिल्कुल मत लिखिए, ये आपको बेवजह कंफ्यूज करेगी। किरचॉफ विरचॉफ का नियम मत लगाइए, वो कह रहा किरचॉफ का नियम लगाने पर एक किरचॉफ का सर्किट बनाया, कोई कुछ नहीं करना आपको, सीधे आप देखो यहाँ पर जो वोल्टेज जनरेट हो रहा है वो कितना हो रहा है, minus L D I by D T हो रहा है। माइनस किसको बता रहा, दिशा को बता रहा, किसको बता रहा, दिशा को। तो हम तो परिमाण की बात कर रहे हैं, तो परिमाण कितना होगा, V equal to L D I by D T. चलिए सॉल्व कर देते हैं।
यहाँ से। तो भैया हमें पता चल गया कि जो वोल्टेज जनरेट हो रहा है इंडक्टर के ऊपर V equal to L D I by D T. Okay, V कितना है भाई साहब? V equal to V zero sine omega T, ये है V equal to V zero sine omega T.
D
D T को कुदा करके इधर ले आओ, ये कितना हो गया डी टी। ओके, अपॉन में एल कर दो यहाँ पे, we zero by L, और यहाँ पे कितना हो गया डी आई, कितना हो गया डी आई, पलट करके लिखो आनंद आएगा।
L D I
तो D I is equal to हो गया कितना, वी जीरो अपॉन एल, और यहाँ पर साइन ओमेगा टी और कितना डी टी। इंटीग्रेट कर दो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दिया, ये तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा इंटीग्रेशन के। डी आई का इंटीग्रेशन कितना हो गया आई, डी आई का integration I, V zero upon L, sine omega T का इंटीग्रेशन सब लोग जानते हो क्या होता है, cos omega T upon omega, वो भी किसका, माइनस का, cos omega T upon omega.
I minus का।
Yes, so क्या बन गया अपने पास में ये V zero upon omega L, I equal to V zero upon कितना ओमेगा एल और माइनस कॉस ओमेगा टी, क्या आ चुका है माइनस कॉस ओमेगा टी। देखिए हमारे पास जो वोल्टेज था वो साइन के फ्रेम में था, तो हमें तुलना करने के लिए इसको भी साइन के फ्रेम में लाना पड़ेगा। और आप लोग जानते हैं minus cos theta is equal to
Pi by ninety plus theta
sine ninety plus theta क्या होता है भाई साहब, नहीं होता, प्लस कॉस थीटा होता है।
minus cos
ओके, तो साइन 90 प्लस थीटा जो हुआ करता है, क्योंकि सेकेंड क्वाड्रेंट है तो माइनस तो हो ही नहीं सकता है। आपके पास में कितना आया है, माइनस कॉस ओमेगा टी आया है आपके पास में, तो माइनस कॉस ओमेगा टी आया है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, minus cos omega T upon omega. Yes, minus cos omega T upon omega कैसे लिख सकता हूं देखिए, तो minus V zero upon omega L, cos omega T को लिख सकते हो sine omega T, sorry sine ninety minus theta, cos को लिखते हैं अपन क्या, साइन 90 माइनस थीटा, तो साइन 90 माइनस थीटा मतलब 90 माइनस ओमेगा टी, किसको लिखा, कॉस को। ये जो कॉस था इसको मैंने क्या लिखा, माइनस को बाहर कर लो एक पल के लिए, कॉस थीटा को लिखा मैंने क्या, sine 90 minus omega T, ये क्या बन गया कॉस ओमेगा टी।
ninety
अब इस माइनस साइन को अंदर ढोल दो तो क्या हो जाएगा, V zero upon omega L और sine omega T minus ninety को क्या लिखता हूँ, pi by two, omega T minus pi by two. Yes, तो ये देखिए क्या बन चुका है ये, अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया था कि ये वी ज़ीरो है और ये क्या है? एक्सएल। क्या है ये? एक्सएल। और ये हो जाएगा sine omega T minus pi by two. तो बन चुका है आपके पास, ये क्या बन चुका? आई नॉट. क्यों? Voltage upon resistance equal to current. तो ये बन गया I naught sine omega T minus pi by two. Yes, मतलब जो करंट है वो क्या है? पीछे है। करंट क्या है?
पीछे
पीछे है। तो यदि आपको इसका फेजर डायग्राम बनाना हो तो कुछ इस तरीके का फेजर डायग्राम बनेगा। देखिए आपके पास में वोल्टेज ये ले लीजिए सबसे पहले, ये क्या है? थीटा इक्वल टू ज़ीरो। और अब ये वोल्टेज था, क्यों था वोल्टेज? क्योंकि V equal to V zero sine omega T, omega T angle पर कौन झूम रहा था? वोल्टेज। और ओमेगा टी से 90 डिग्री पीछे, तो ये भाई साहब वोल्टेज है, वोल्टेज से 90 डिग्री पीछे, ये देखो ये है 90 डिग्री पीछे। कौन है वोल्टेज से 90 डिग्री पीछे? करंट है, तो आई नॉट करंट जो है पीछे जाएगी। यहाँ पर बस वी नॉट लिखिए, ओके। तो ये बन गया वी नॉट और ये बन गया आई नॉट. मतलब यहाँ पर कौन लीड कर रहा है? यहाँ पर वोल्टेज लीड कर रहा है और करंट क्या कर रही है? लैग कर रही है। करंट क्या कर रही है? लैग कर रही है। देखिए समग्र रूप से इस डेरिवेशन को हमने डेवलप कर लिया है। सो यहाँ पर फॉर्मूला आ गया I equal to I naught sine omega T minus pi by two, ठीक है ना। इसका फेज डायग्राम और वेव डायग्राम अभी कहीं ना कहीं बना होगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यस, और बाकी उसके लिए बात कर लिया है, दिष्ट धारा के लिए जो मैंने आपको बातें बताई हैं वो बातें लिखी हुई हैं, बाकी कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। अब देखिए शुद्ध प्रेरकत्व परिपथ के लिए डायग्राम देख लो भाई साहब, फेजर डायग्राम और ये वाला डायग्राम बना हुआ है। हम्म, एक प्रत्यावर्ती में शुद्ध प्रेरकी परिपथ है, तो बताइए pratyavarti dhara का मान क्या होगा। अभी अभी मैंने बता दिया आपको, ये देखिए। अब देखो, हाँ, दोनों का वेव डायग्राम बना हुआ है। देखो हमारी जो वोल्टेज है, वोल्टेज की इक्वेशन कहाँ से शुरू हुई है? हमारे पास करंट जो है माइनस पाई बाई टू से शुरू हुई है। ये कह रहा प्रत्यावर्ती वोल्टेज, चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको इसने डायग्राम को दूसरे तरीके से बना दिया है, आप समझ लो कैसा है ये डायग्राम। देखो कौन आगे है? वोल्टेज आगे है। क्यों? करंट पीछे है। करंट कितने से पीछे? पाई बाई टू से। वोल्टेज आगे है, करंट पीछे है, ठीक ना। मतलब voltage pi by two radian से आगे है। मतलब जिस समय वोल्टेज पैदा हुआ होगा उस समय करंट क्या रही होगी? जीरो। वोल्टेज जिस समय पैदा हुआ होगा उस समय करंट क्या रही होगी? जीरो। तो आप इस अगर एक्सेस को थोड़ा सा पीछे बढ़ाएँ, आप इस एक्सेस को थोड़ा सा क्या बढ़ाएँ? पीछे बढ़ाएँ। देखिए जिस समय वोल्टेज पैदा हुआ है उस समय करंट जीरो है। यदि इसको नीचे ले करके आए तो ये देखिए ये डायग्राम कुछ इस तरीके से यहाँ पर जाएगा, ठीक है। अब आप देखिए, जिस समय वोल्टेज की वैल्यू मैक्सिमम है, वोल्टेज की वैल्यू मैक्सिमम है, उस समय करंट की वैल्यू क्या है, जीरो है। जिस समय वोल्टेज की वैल्यू मैक्सिमम है उस समय करंट की वैल्यू जीरो है। एक सेकंड, मुझे ये लग रहा है कि यहाँ पर इसने उल्टा लिख दिया है, ये pratyavarti dhara जो है ये होना चाहिए पीछे वाला, और प्रत्यावर्ती वोल्टेज ये होना चाहिए। तो यहाँ पे गलती हो गई है डायग्राम के साथ में। ये जो ब्लैक वाला आपको दिख रहा है इसको बनाइए आप क्या, इसको बनाइए आप प्रत्यावर्ती, इसको आप बनाइए pratyavarti dhara, ब्लैक वाला जो दिख रहा है, और जो डॉट वाला दिख रहा है इसको प्रत्यावर्ती वोल्टेज। क्यों मैं रेफरेंस देता हूं, आपके पास V की इक्वेशन कितनी है, V zero sine omega T. अरे भाई साहब, तो V equal to V zero sine omega T है, तो t इक्वल टू जीरो पे अगर आप यहाँ पे t equal to zero put करो तो t इक्वल टू जीरो पे वोल्टेज कितना होगा, जीरो होगा। मतलब वोल्टेज तो ये होगा ना, ये वाला आपका वोल्टेज आएगा बिल्कुल, ठीक है, ये वाला वोल्टेज आपका आएगा। और जो करंट है आपके पास पे, करंट देखो जो शुरू हो रही है, अगर जिस समय ये करंट की वैल्यू आप देखेंगे तो t इक्वल टू जीरो पे करंट यहाँ पे देखो, जिस समय t इक्वल टू जीरो है उस समय पर करंट की स्टार्टिंग कितने पे हो रही है, पश्च पे हो रही है, omega t minus pi by two, omega t minus pi by two. तो एक काम करो, omega t minus pi by two start पता करना है ना कहाँ पे स्टार्ट हुआ है, तो इसको जीरो कर दो। एक और तरीका बता रहा हूँ कि इसकी स्टार्टिंग पता करनी है तो omega t minus pi by two को जीरो कर दो। चलो, तो omega t minus pi by two equal to कितना, zero. So omega t equal to कितना हो गया अपने पास में, पाई बाई टू। जी हाँ, तो omega t equal to pi by two. Omega t क्या है, थीटा। ओमेगा टी क्या है, theta equal to pi by two. Theta equal to pi by two से शुरुआत करो, तो कहाँ से शुरुआत करोगे आप, यहाँ से शुरुआत करोगे, ठीक है। Theta equals to pi by two से शुरुआत करोगे तो theta equal to pi by two आप यहाँ से शुरुआत करेंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो टोटली ये डायग्राम ही गलत बना हुआ है, इस डायग्राम को सही कर लो।
सर वो पीछे से लेकर किया है।
नहीं तो अगर, अगर पीछे से लेता तो theta equal to minus pi by two होता ना, अगर पीछे से जाता तो theta equal to minus pi by two होता, तो omega t equal to plus pi by two हो रहा है। मैं एक लाइन में आपको सारा कुछ क्लियर कर देता हूँ, अब आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए, देखिए दो आपके पास डायग्राम आए हैं, ये थोड़ा सा समझना जरूरी भी है, आराम से इसको समझो, जल्दी नहीं है। आपके पास दो डायग्राम आए हुए हैं, एक आया है आपके पास v equal to V zero sine omega t. तो ये फील किया करो, जिस समय इसको जीरो करोगे omega t equal to zero, तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा।
Yes sir.
ओमेगा टी क्या आपका थीटा है, ओमेगा टी क्या आपका theta.
Theta.
Actually this is equal to V zero sine theta. इसमें क्या वेव्स के कंसेप्ट लगे हुए हैं क्लास ग्यारहवीं के। तो वी जीरो साइन थीटा, तो यदि इसका ग्राफ आप देखेंगे, V का, तो V यहाँ से स्टार्ट होगा, ये V यहाँ से स्टार्ट होगा। अब दूसरा आपके पास इक्वेशन क्या है, I equal to I zero sine omega t minus pi by two, okay, omega t minus pi by two, जिसको आप लिख सकते हो I zero sine omega t क्या है, theta minus pi by two, yes और नो। अब आप इससे पूछो भाई साहब तुम जीरो कब होते थे, तो ये बोलेगा मैं theta equal to pi by two पे जीरो होऊँगा। Theta equal to theta minus pi by two equal to zero, बोले तो थीटा इक्वल टू कितना, पाई बाई टू। बेटा पाई बाई टू कहाँ पे होता है, यहाँ पे होता है, कहाँ पे होता है, यहाँ पे।
यहाँ
मतलब इसकी कहानी कब पैदा होगी भाई, ये बड़ा है ना, कितना बड़ा है, पाई बाई टू बड़ा है, तो इसकी कहानी कहाँ शुरू होगी, यहाँ से। तो ये देखिए ये बन गया
आई।
आपका आई। तो ये सही कर लो भाई, गलत बना हुआ है। तो ये आपका, ये पहला क्या था, वी था, और ये आपका आई बना है। अच्छा आप देखो, अगर तुम इसको पीछे भी ले जाओगे, चलो इसको एक टक पीछे ले जाओ, ये तो, तो ये यहाँ पे आएगा,
सर उसने यहाँ पर ऐसे लाइन कर दिया है बस पाई बाई टू से।
वो उससे वो कुछ भी मतलब नहीं है, हमारा ये वाला पार्ट बिल्कुल सही है, उसको हम देख के क्यों कंफ्यूज हों।
यस।
तो नोट कर लीजिए, ये आपके पास में दो इक्वेशन बने हैं, एक वोल्टेज वाला है और एक करंट वाला है। साफ साफ दिख रहा है कि वोल्टेज पैदा हुआ है पहले और करंट पैदा हुई है बाद में, तो वोल्टेज लीड कर रहा है और करंट लैग कर रही है। समझ में आ गया, नोट कर लीजिए। चलिए, तो आज के लिए आर एल सर्किट करा दिया है, आर सर्किट करा दिया है, इतना ही दोनों सर्किट में। इसको अच्छे से लेक्चर रिकॉर्ड हो जाएगा पाँच दस मिनट में, तो इसको यदि कोई दिक्कत हो तो एक बार फिर से बार बार रिवाइज करिए, कोई समस्या हो तो बताइए। कल पढ़ेंगे हम लोग सी सर्किट और फिर उसके बाद पढ़ेंगे एल सी आर सर्किट आएगा मज़े से, और एल सी आर सर्किट के बाद हम पढ़ेंगे औसत ऊर्जा सर्किट की, और फिर जो important derivation L C R circuit में कौन सी, अनुनादी आवृत्ति, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो डेरिवेशन आएगा। चलिए फिर उसके बाद ट्रांसफार्मर हो जाएगा। धन्यवाद आज की क्लास के लिए, कल मिलते हैं, नमस्कार।